श्रिलंका बलाम उस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे पांचवे और आखरी एक दिवसी अंदर राश्ट्री मुकाबले में श्रिलंका की पूरी टीम मातर एक सो साथ रनों पर ही डेहर हो गई श्रिलंका की आज शुरुआ काफी खराब रही जहां बलेबाज एक के बाद एक अपना विकेट गबाते रहे आपको बता दे कि श्रिलंका की स्थिती एक वक पर ये थी कि टीम ने अपने आठ विकेट मातर 85 रनों पर ही गबा दिये लेकिन इसके बाद फिर वो हुआ जिसकी उमीद शायद आस्ट्रेलिया टीम को नहीं थी आपको बता दे कि आठ वे नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरे चमेका करुना रतने ने श्रिलंका की टीम का सम्मान बचाते हुए शांदार बल्लेबाजी करके दिखाई चमेका करुना रतने ने 75 गेंदों का सामना करते हुए 75 रनों की शांदार पारी खेली उन्होंने अपनी पारी के दोरान 8 चौके और 2 छक्के लगाए आपको बता दें कि चमेका करुना रतने ने 9 विकेट के लिए प्रमोद मधुशन के साथ मिलकर 58 रनों का योगदान दिया 58 रनों की इसी पारी के चलते श्रिलंका की टीम 170 बना सकी आपको बता दें कि श्रुलंका की टीम इस सीरीज में 3-1 से आगे हैं और सीरीज अपने नाम कर चुकी है श्रुलंका के टीम ने 30 साल के बाद आस्ट्रेलिया को वंडे सीरीज में शिकस्त दी है श्रुलंका के लिए इस सीरीज में हर एक बल्लेबाज एहम रहा है लेकिन पांचवे वंडे मुकाबले में जब सभी बल्ले बास धेर हुए तब चमीका करोना रतने ने 75 रनों की बहु मूले पारी खेलते हुए अपनी टीम को सम्मान जनक स्कोर तक पहँच आया इस खबर में फिलहाल इतने ही बाकी की तमाम खबरों के लिया बने रही है वन इंडिया के साथ